Hi viewers, Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे फेमस गुजराती फरसाण nylon khaman की रेसिपी, जो बहुत ही स्पॉन्जी, टेंगी और टेस्टी होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। nylon khaman बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो सौ पचास ग्राम बेसन लिया है। हम खमन बनाने के लिए जो बेसन इस्तेमाल करेंगे उसे हमें छान कर लेना है। अब हम खमन का बैटर तैयार करेंगे। तो बैटर तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर एक बड़ा बोल लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे चार सौ एम एल पानी, यानी कि दो सौ पचास ग्राम बेसन के लिए हमने चार सौ एम एल पानी लिया है। देखिए, इस खमन को बनाने में मेज़रमेंट का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ढाई टेबलस्पून चीनी, एक टेबलस्पून नमक और डेढ़ टीस्पून नींबू के फूल। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून तेल और ऐड करेंगे एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। अब हम इसे लगातार चलाते हुए तब तक फेंटेंगे जब तक इसमें झाग ना बन जाए। देखिए, आप यहाँ पर विस्क की जगह इलेक्ट्रिक ब्लेंडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, दो मिनट तक लगातार फेंटने के बाद इसमें झाग बन चुके हैं। इस स्टेज पर अब हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। तो हमने जो दो सौ पचास ग्राम बेसन लिया था छान कर, उसे हम इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे। देखिए, बेसन को हम एक साथ ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा ऐड करेंगे, मिक्स कर लेंगे और थोड़ा बेसन ऐड करेंगे, मिक्स कर लेंगे। इस तरह हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके बेसन ऐड करेंगे ताकि हमारा स्मूथ सा बैटर बनकर तैयार हो जाए। तो हमने इसमें थोड़ा थोड़ा करके पूरा बेसन ऐड कर दिया है और अब हम इसे एक मिनट के लिए और फेंट लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल स्मूथ हमारा बैटर बनकर तैयार हुआ है। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब इसे ढक कर पाँच मिनट के लिए रख देंगे। अब हम स्टीमर तैयार कर लेते हैं। तो इस तरह का बड़ा बर्तन लेके हम उसमें रख देंगे एक स्टैंड और इसमें हम ऐड करेंगे तकरीबन दो ग्लास जितना पानी।
इसे ढक देंगे और पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर प्री हीट करेंगे। ये देखिए, यहाँ पर इसे रखे हुए पाँच मिनट हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे थ्री फोर्थ टीस्पून यानी कि पौना चम्मच बेकिंग पाउडर। साथ ही में ऐड करेंगे थ्री फोर्थ टीस्पून यानी कि पौना चम्मच eno. अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे लगातार एक डायरेक्शन में तब तक फेंटेंगे जब तक इसका कलर जो है थोड़ा लाइट ना हो जाए। यहाँ पर एक बात का ध्यान रहे कि हम जो eno और बेकिंग पाउडर यूज़ कर रहे हैं वो बिल्कुल फ्रेश हो। बेकिंग पाउडर और eno हमें इसे स्टीम करते वक्त ऐड करना है। इस मोल्ड में हमें खमण को स्टीम करना है, तो सबसे पहले हम इसे तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। इसकी बॉटम और किनारियों को हमें तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेना है। सिर्फ इस बात का ध्यान रहे कि हमें यहाँ पर जो मोल्ड है वो थोड़ा बड़ा लेना है, क्योंकि हम इसमें बैटर जब ट्रांसफ़र करेंगे तो इसे पूरा नहीं भरेंगे। अगर आपके पास मोल्ड ना हो तो आप इस तरह का कोई भी स्टील का बर्तन ले लें। अब हमारे तैयार किए हुए बैटर को हम इस मोल्ड में ट्रांसफ़र कर देंगे। स्टीमर को अच्छे से प्रीहीट करने के बाद हमने इसमें मोल्ड रख दिया है। आप देख सकते हैं कि हमने मोल्ड का ऊपर का थोड़ा हिस्सा खाली रखा है। अब हम इसे ढक देंगे और हाई फ्लेम पर पंद्रह मिनट तक स्टीम करने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे दस मिनट के लिए और स्टीम करेंगे। पंद्रह मिनट तक हाई फ्लेम पर और दस मिनट तक लो फ्लेम पर हमने इसे अच्छे से स्टीम कर लिया है। अब ये सही तरीके से बना है कि नहीं, ये चेक करने के लिए हम इसमें एक स्टिक डालकर देखेंगे। देखिए, स्टिक जो है वो बिल्कुल क्लियर है, यानी कि ये अच्छे से बन चुका है। अगर आपकी स्टिक क्लियर ना निकले तो आप इसे लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए और स्टीम कर लें। इसे स्टीमर में से निकाल लेंगे और रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमने इसे आधे घंटे तक रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लिया है। अब इसे अनमोल्ड कर लेते हैं। देखिए, रूम टेम्परेचर पर खमण को अच्छी तरह ठंडा करने के बाद ही आप इसे अनमोल्ड कीजिएगा। अब इसे कट कर लेंगे।
ये देखिए, हमने इसे इस साइज़ के पीसेस में कट कर लिया है। आप देख सकते हैं कि हमारा जो खमण है वो कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। अब हम खमण के लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। तड़के के लिए हमने तीन टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून राई। राई जब तेल में चटकने लगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे कड़ी पत्ता। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च। तो ये जो हरी मिर्च है इसको हमने सेंटर में से कट कर लिया है। और ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून हींग। तकरीबन दस सेकंड के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप पानी, यानी कि हमने यहाँ पर दो सौ एम एल पानी ऐड किया है। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे पाँच टेबलस्पून चीनी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक चीनी जो है वो मेल्ट ना हो जाए। अब हमारे तैयार किए हुए तड़के को हम ऐड कर देंगे खमण पर। देखिए, तड़के को हम एक साथ ऐड नहीं करेंगे, चम्मच की मदद से हमें इसे खमण के हर एक पीस पर ऐड करना है। सारे पीस पर हम इसे अच्छी तरह ऐड करेंगे ताकि इसका फ्लेवर खमण में अच्छे से पहुंच जाए। साथ ही में हम इसमें गार्निशिंग के लिए हरा धनिया ऐड कर देंगे। तो खाने के लिए तैयार है फेमस गुजराती फरसाण नायलॉन खमण। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे zaika India का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।